Uttarakhand में कांग्रेस की करारी हार हुई है। यहाँ तक कि कांग्रेस का नेतृत्व कर रहे harish rawat खुद अपना चुनाव हार गए। रावत जी हमारे साथ बातचीत करने के लिए मौजूद हैं। रावत साहब, आखिर क्या हुआ कि आप खुद भी हारे, पार्टी भी हारी?
हाँ, इसकी मुझे बड़ी तकलीफ है। बल्कि कई लोग, हमारे दोस्त लोग, मुख्यमंत्री गण आए थे यहाँ भाजपा के प्रचार करने के लिए, उन्होंने कहा वो तो हारदा है। तो अब मैं तो हारदा हो गया, लेकिन मेरा छोटा भाई भी हारदा वाली श्रेणी में आ गया, उसके, उसकी जरा सा मुझे तकलीफ है। पुष्कर धामी जी की जो है नई शुरुआत थी और ये मुख्यमंत्री हराओ की जो परंपरा Uttarakhand में चल गई है, जब मैं इससे चिंतित हूँ।
अ, लेकिन सर, जिम्मेदारी किसकी बनती है Uttarakhand में, क्योंकि ने-, नेतृत्व तो आपका था।
हाँ, नेतृत्व मेरा था, इसमें कोई शक की बात थोड़ी है। पार्टी ने कहा था कि भाई इनके नेतृत्व में चुनाव लड़ा जाएगा और मैं विक्ट्री को, जीत को क्लिंच नहीं कर पाया, गोल पोस्ट के अंदर गोल नहीं डाल पाया, तो ये केवल केवल जो है कंपेन कमेटी के चेयरमैन के तौर पर मेरी जिम्मेदारी थी और उसको जिम्मेदारी को मैं अपने कंधों पर लेता हूँ। पार्टी ने बहुत कोऑर्डिनेटेड तरीके से, बड़े सहयोग से, बड़े उत्साहपूर्ण वातावरण में चुनाव लड़ा, सबका सहयोग रहा, सीएलपी लीडर, पीसीसी प्रेसिडेंट सब थे। और सबसे बड़ी बात थी मार्गदर्शन देने के लिए एआईसीसी की पूरी टीम हमारे प्रभारी के नेतृत्व में यहाँ उपस्थित थी और सबने प्राण प्रण से सहयोग दिया। मैं उनके सहयोग को, अ, पार्टी की जीत में चुनाव परिणत नहीं, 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 कुछ नहीं, कहीं इस समय न गुटबाजी थी न कुछ था।
कोई गुट-, गुटबाजी जिम्मेदार नहीं आपको लगता नहीं? तो फिर कैसे हारे?
ये, ये कभी अब हार, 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 हार गए।
तो क्या आपको क्या लगता है सर? आप बार बार महंगाई की बात कर रहे थे, आप बार बार कोरोना काल की बात कर रहे थे,
अब, अब ए, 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 एक बार, अब मैं, मैं, मैं ही नहीं कर रहा हूँ, ये तो मेरी पचपन साल का सामाजिक जीवन का अनुभव कहता है। जो कुछ हमने पहले पढ़ा कि जो सरकार दुख पहुंचाती है उस सरकार को सरकार रहने या उस राजा को राजा रहने का अधिकार नहीं है। यदि लोगों को इतने गैस इतना महंगा, खाने का तेल इतना महंगा, दालें इतनी महंगी, चावल गेहूं इतना महंगा, कपड़े महंगे, जूते महंगे, ये सब महंगाई यदि लोगों को ये, अ, गुदगुदा रही है, इनको आनंद आ रहा है, तो भाई ये आनंद तो मेरी समझ में तो समझ से बाहर है। और बेरोजगारी का आलम यह है, मेरे पास लोग आते हैं मिलने के लिए, रोते थे, जार जार रोते थे, जिस तरीके से हालत है। कहते थे साहब, अ, उधर जो है बैंक से कर्ज ले रखा है, माँ बाप आत्महत्या कर लेंगे, ज़मीन के कुड़की आएगी या वह आएगी, तो कुछ कर दीजिए, हमारी नौकरी लग जाए। तीन तीन बार हमको बुलाया जा रहा है लेकिन, अ, फिर भी टेस्ट नहीं हो रहे हैं।
लेकिन फिर भी जीत तो बीजेपी गई सर।
ले-, इतनी बड़ी बेरोजगारी Uttarakhand में तो चरमो चरम पर थी वो। और कोरोना काल में जिस तरीके से लोगों को मरने के लिए छोड़ दिया गया,
लेकिन, लेकिन सर, ज-, जनता ने, जनता ने, जनता ने चुना तो बीजेपी को, जनता ने चुना तो बीजेपी को सर,
ऑक्सीजन नहीं, गैस नहीं, बेड नहीं, दवा नहीं, कुछ नहीं जो है। हाँ, स्वास्थ्य और शिक्षा का ढांचा त्रस्त है, ध्वस्त है।
लेकिन जनता ने सर बीजेपी को चुना ना, ये सब तो जन-, जनता ने फैसला कर दिया।
मैं यही कह रहा हूँ, ये, ये मेरी समझ में नहीं आया। इस रहस्य के लिए मैं कभी अब ध्यान लगाऊंगा, यदि ध्यान लग पाया, हार की चोट से उबर करके जो है ध्यान लगाऊंगा, कहूँगा ये प्रभु ऐसा क्या जादू है इस भारतीय जनता पार्टी में जिसमें लोग जो है इनके इतने बुरे कामों को जो है माफ़ कर दे रहे हैं और फिर भी इनको सत्ता सौंप दे रहे हैं।
सर, अगर
और बेचारा जो है बलि का बकरा बना दिया हमारे पुष्कर धामी जी को। अच्छा उछल कूद मचा रहा था, अच्छा लड़का था भाई। खननी का खनन में तो उसने गड़बड़ की जिसमें लूटपाट कर दी जो है, बाकी तो सब ठीक ही कर रहा था।
लेकिन सर पाँच राज्यों में चुनाव हुए हैं, कांग्रेस की हालत बहुत बुरी दिखाई पड़ रही है। कहीं ना कहीं एक तरफ जब कहा जाता है कि जीत का श्रेय मोदी और योगी को जा रहा है, तो हार की जिम्मेदारी harish rawat ले रहे हैं, कहीं क्या राहुल गांधी की जिम्मेदारी भी बनती है?
ये तो स्टेट के अलग अलग अपने थे।
नहीं, हर राज्य में, गोवा में आप हार रहे हैं, पीछे दिख रहे हैं, पंजाब में आप बुरी तरह हार गए, साफ हो गई कांग्रेस पार्टी, और
वो हाँ, पंजाब में जैसा हम लोग कर रहे थे आचरण, चुनाव के समय में हमने जैसा आचरण किया उसमें जीत ही हमारे लिए आश्चर्यजनक होती। तो ये तो ये तो लोकल अपने सवाल है।
राहुल गांधी की कोई जिम्मेदारी नहीं है क्या?
अब Uttarakhand में जो है मैं कह रहा हूँ सब लोग बेचारे गोल पोस्ट तक लेकर के गए ना, दिखाई नहीं दे रहा आंकड़ों से, इतनी संख्या आई कांग्रेस की जो है गोल पोस्ट तक लेकर के गए। अब गोल पर जो है harish rawat से निशाना ठीक से नहीं लगा, मैं वो निशाना तो छोड़े अपनी टांग भी नहीं बचा पाया। तो ये यहाँ harish rawat जिम्मेदार है, कहाँ से राहुल गांधी जी आ जाएँगे?
तो हरी सर यूपी में आप देखिए कि कांग्रेस की पाँच सीट भी नहीं आई, प्रियंका गांधी वहां पर तो जिम्मेदार रही होंगी, प्रभारी महासचिव हैं यूपी की, लगातार पूरे यूपी में कैंपेन किया।
आप ये क्यों नहीं देखते हैं जिस समय मोदी और योगी के डर से मुलायम सिंह जी से लेके अखिलेश सिंह तक घर के अंदर छिप गए थे, मायावती जी कहीं दिखाई नहीं दे रही थी, कोई विपक्ष का काम नहीं कर रहा था, उस समय प्रियंका गांधी तो थी जिन्होंने हाथरस से आवाज़ उठाई और उस बुलंदी को लेकर के सोनभद्र, आगरा और फिर सीतापुर, लखीमपुर तक लेकर के गई। और यदि भाजपा हिली Uttar Pradesh के अंदर और एक वातावरण बना Uttar Pradesh के अंदर भाजपा और योगी जी के खिलाफ, तो उसको बनाने का काम प्रियंका गांधी जी ने किया। अब संगठन, संगठन ओवरनाइट तो खड़ा किया नहीं जा सकता है, तो ओवर हमारे पास संगठन का पूरा ढांचा इतना मजबूत नहीं था वहाँ कि हम उसको कैच कर पाते, उसको कैश कर पाते। तो ये Uttar Pradesh के अंदर Uttar Pradesh की राजनीति करने वाले सभी कांग्रेसजनों को विचार करना चाहिए, विचार करेंगे इसमें। अब जैसे Uttarakhand में मैंने कहा ना अभी कि भाई मैं अपने को रीइन्वेंट करूंगा, आखिर कार्यकर्ता के रूप में मैं क्यों नहीं जनता को विश्वास दिला पा रहा हूं कि मैं जीत सकता हूं करके, मैं, मैं एक अच्छा जनप्रतिनिधि हो सकता हूं।
आगे आप राजनीति, आगे आप राजनीति जारी रखेंगे या कुछ और सोचा आपने?
यदि पार्टी कहेगी, इजाज़त देगी, तो मैं अपने को न्याय पंचायत कांग्रेस और ब्लॉक वो बूथ कमेटी का, कांग्रेस बूथ कमेटी के अध्यक्ष के रूप में काम करना चाहूँगा। और एक छोटे से गांव को मैं अपने मॉडल के तौर पर लूँगा, जिसको मैं अपनी जो Uttarakhand की एग्रो इकोनॉमी की मेरी सोच थी उसको मैं वहाँ पर ट्रांसलेट करना चाहूँगा।
बड़ा पद तो नहीं लेंगे?
ना, मैं बहुत बहुत आ, सब शीर्ष पर कर लिया, लोगों ने बहुत मुझको उपकृत किया। जितनी लंबी राजनीतिक यात्रा मेरी रही, कोई पद ऐसा रहा ही नहीं कांग्रेस के अंदर जिस, जि, जिसके लायक मैं हूँ जो मुझको न मिल गया हो, कांग्रेस के अंदर भी सरकार के अंदर भी। तो उसके बावजूद भी यदि मैं आ, फिर भी कुछ लालसा रख रहा हूँ तो फिर तो मैं स्वार्थी हूँ।
बहुत बहुत शुक्रिया TV9 से बात करने के लिए।